हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सीखेंगे ओल्ड kameez की stitching करना। इससे पिछले वाली वीडियो में हमने आपको इसकी कटिंग करना बताया हुआ था। कटिंग का वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में दे देंगे। अब इसका हम खर्चा समझ लेते हैं। तो इस तरह से हमने इसकी पॉकेट को पैटर्न की मदद से तोड़ लिया है। ये कप को हमने पेस्टिंग कर लिया है। ये हमारे कॉलर है और ये बाकी का हमारा जो खर्चा है जो हमने कट किया हुआ था, तो इसको हम साइड में कट रख लेते हैं। फिर इसके बाद हम इसको समझ लेते हैं। तो ये हमारा जो पार्ट है वो है बैक का पार्ट, तो इस पर हम लिख देते हैं जिससे आपको मालूम रहे। ये हमारा बैक का पार्ट है और ये हमारा फ्रंट का पार्ट है। ये हमारी पॉकेट है और ये स्लीव है और ये हमारा जो है बैक में जो लगेगा वो तीरा है। तो वो इस तरह से तो ये खर्चा हमारा हुआ। इन सभी को हम एक साइड में रख देते हैं। सबसे पहले हम फ्रंट के पार्ट में ताबीज़ को बनाएंगे। इसका फ्लैकेट हम किस तरह से बनाते हैं, तो इसके फ्लैकेट बनाने का क्या तरीका होता है, तो इस तरह से हमने इसकी कटिंग की हुई थी। यहाँ से हम इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे। अच्छी तरीके से इसमें नाखून लगा लेना है। नाखून लगाने से ये होगा कि हमारे पार्ट में टूटन बन जाएगी। अब इस पार्ट को हमें खोलकर सीधा बिछाना है। सीधे तरफ से ही हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जहाँ से आपको हाला दिख रहा है, जहाँ से हमारा ये हाला स्टार्ट हुआ है, वहाँ से हम इसको इस तरह से कट कर लेंगे। इस साइड हमारा ज़्यादा मार्जिन है और एक साइड हमारा बिल्कुल मार्जिन नहीं है। तो इस तरह से हमने यहाँ से कट कर लिया है और इसको हमने 12 इंच खोला हुआ है। थोड़ा सा वीडियो मिस हो गया है बीच का, तो यहाँ से इस तरह से हमने इसको क्रॉस में चटका लगा लिया है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस तरह से हम मार्जिन को फोल्ड करेंगे, नाखून से इसको अच्छी तरीके से बिठा लेंगे और यहाँ से हम बोन निकालेंगे और इसमें सिलाई लगा लेंगे। जब आप साइड की पट्टी लगाएंगे, बोन लगाएंगे, तो यहाँ पर आप साइड की पट्टी ले सकते हैं। तो इस तरह से हम इसमें डबल सिलाई लगा लेते हैं। तो ये हमारी जो है बटन टेक बनकर तैयार हो गई है। अब दोस्तों हम काज पट्टी किस तरह से बनाते हैं, चलिए उसको समझते हैं। पार्ट को आपको सीधा ही रखना है। अब 1 इंच से लेके अब 1 इंच की हम पट्टी को ले लेंगे। तो लेने के बाद दोस्तों जहां से हमने बटन टेक को अटैच किया था उसके ठीक हम इसके सामने ही इसको अटैच करेंगे। यहाँ पर हम एक पैर का मार्जिन रखकर इसको अटैच कर देते हैं और यहाँ पर भी हम चटका लगा लेते हैं। इस वाले मार्जिन को भी हमें पलटना है। पलटने के बाद इसको हमें अंदर अच्छी तरीके से कर देना है और इस पर लपकी सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से इस तरह से ये हमारी पट्टी पलट कर आएगी। तो एक बार हम इस तरह से जितनी हमने पट्टी फोल्ड की हुई थी उतना ही हम इसको फोल्ड करेंगे और इसमें हम कच्चा सिलाई डालेंगे जो हमारी बाद में खुल जाएगी। जैसे हम इसमें तुरपाई कर लेते हैं और काज बना लेते हैं, फिर इसके बाद ये हम खोल देते हैं। तो इस तरह से हमने इसमें कच्चा डाल लिया है। कच्चा डालने के बाद दोस्तों अब इस फ्लैकेट को हम पक्का करेंगे। तो यहाँ से इस तरह से अच्छी तरीके से इसको बिठालना है और यहाँ पर हमें टाकी लगाना है।
यहाँ से इस तरह से इसकी तलपट को चढ़ाएंगे और यहाँ पर अच्छी तरीके से हम यहाँ पर बॉक्स बना लेते हैं, जिससे हमारा ये ताबीज़ बन जाएगा। और जैसे आपको इसमें क्रॉस में सिलाई लगानी है तो आप क्रॉस में भी सिलाई लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स, जैसे आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। और आप लोग हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक पेज का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में हमने दे रखा है, तो वहाँ पर जाकर आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो इस तरह से इसको हमने बना लिया है। बनाने के बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा कच्चा है ये बाद में हमारा खुल जाएगा। अब इसकी हम पॉकेट अटैच करेंगे तो हम यहाँ से इस तरह से रखते हैं इसको, जहाँ से हमने आर्मोल का मार्क किया हुआ था वहाँ से इस तरह से हम इसको तोड़ेंगे। अब पॉकेट कितनी दूरी पर लगेगी उसको हम समझते हैं। तो हम यहाँ से जो पॉकेट लगाते हैं वो लगाएंगे 2.5 इंच पर। पॉकेट को ले लेते हैं और यहाँ पर अच्छी तरीके से रखेंगे और सिलाई से इसको पक्का कर लेते हैं। अब इसका हम बॉटम फोल्ड करेंगे तो ये साइड में हमने जो है चटकी लगाए हुए थे, यहाँ से हम बॉटम फोल्ड करेंगे। तो बॉटम इसका नाखूनी फोल्ड होता है, जिस तरह से हमारा कुर्ते का बॉटम फोल्ड होता है दो बार में, इसी तरीके से इसका भी हमारा बॉटम फोल्ड होगा। तो पहली बार में हम इस तरह से कच्चा फोल्ड करेंगे और दूसरी बार में हम इसको पक्का फोल्ड करेंगे। तो आप लोग वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा, आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। फिर भी आपको कहीं पर डाउट लगे या समझ में ना आए तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं या और कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको पक्का फोल्ड कर लेंगे। जब इसका हम बॉटम फोल्ड करेंगे तो हम पीछे की तरफ उंगली लगा लेंगे, जिससे हमारा जो कपड़ा है वो फलकता नहीं है, खिंचाव नहीं मारता है। तो इस तरह से हमने फ्रंट के पार्ट को कंप्लीट कर लिया है। इसी तरीके से आपको बैक का पार्ट भी जो है फोल्ड कर लेना है। अब दोस्तों इसके हम बैक की स्टिचिंग करेंगे। तो ये हमारा बैक का तीरा है, तो तीरे को हम बीच से कट कर लेते हैं। यहाँ पर हम चटका लगाएंगे बैक में। अब बैक में हमें प्लेट्स डालनी होती है, तो हम यहाँ से इस तरह से एक तीरे को हमने नीचे रखा हुआ है, इसमें डबल तीरा लगता है, तो यहाँ से हम इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर हम एक सिलाई लगा लेते हैं सिंगल तीरे में, और इसमें ही हम आपको प्लेट्स डालकर दिखा देंगे किस तरह से डलेगी। तो यहाँ से इस तरह से रखेंगे और प्लेट्स को हम इस तरह से डालेंगे बाहर की तरफ और इसमें हम सिलाई लगा देंगे। दूसरी तरफ हम इसमें प्लेट्स डालेंगे तो यहाँ से मिलाकर रखेंगे और दूसरी तरफ हम इसमें प्लेट्स डाल देते हैं। ये हम सिर्फ अभी सिंगल तीरे पर इसकी सिलाई लगा रहे हैं। अब जब इसमें हम दूसरा तीरा जोड़ेंगे तो अच्छी तरीके से ये परफेक्टली हमारा जुड़ जाएगा। तो इस तरह से प्लेट्स डाल लेना है। प्लेट्स डालने के बाद दूसरा तीरा ले लेते हैं और इसके ऊपर रखेंगे, सेंटर से मिलाकर रखेंगे।
तो इस तरह से मिला देना है। आप इधर से भी सिलाई लगा सकते हैं और जैसे आपको सिलाई पलट कर लगानी है, जिससे आपकी जो सिलाई है जो पहले वाली लगाई है तो वो अच्छी तरीके से दब जाए, तो इस तरह से पलट कर भी आप सिलाई लगा सकते हैं। तो सिलाई लगाने के बाद इसको अच्छी तरीके से नाखून से हम बिठा लेंगे। बिठाने के बाद इस पर भी हम लपकी सिलाई लगा लेते हैं। अब इसकी हम कंधी को ज्वाइंट करेंगे। तो इसकी जो कंधी ज्वाइंट की जाती है वो गुम की जाती है। तो हम क्या करेंगे, ये उल्टी तरफ हमने मार्क कर लिया है, सीधे तरफ इस तरह से रखेंगे और जो हमारी तीरे डबल में है उसमें से हम एक पार्ट को उठाएंगे और एक पार्ट को हम निकाल देंगे और एक पल्ला हम इस तरह से ले लेते हैं। लेने के बाद हम यहाँ से मिलाकर रखेंगे इसको और जो नीचे वाला पार्ट है इसको हमें घुमाकर इस तरह से पकड़ लेना है और इसमें हाफ इंच का मार्जिन लेकर इसमें सिलाई को लगा लेना है। इस तरह से हमारी जो कंधी है वो जोड़ी जाती है। अब दूसरी कंधी में भी हम आपको दिखा देते हैं किस तरह से आपको जोड़ना है, जो जिससे आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो इसमें से क्या करेंगे, एक पार्ट को हम ले लेंगे और दूसरे पार्ट को हम निकाल देंगे। यहाँ से हम कंधी को रखेंगे। बैक से आपको कंधी को मिलाना है, हाले से कंधी को नहीं मिलाना है, क्योंकि आप हाले से कंधी को मिलाएंगे तो आपकी मिस्टेक हो जाएगी। बैक से हमेशा कंधे को मिलाना है। तो यहाँ से इस तरह से रखेंगे और इसको पलटकर घुमाकर इस तरह से पकड़ लेंगे और एक पैर का मार्जिन लेकर इसमें हम सिलाई को लगाएंगे। इस तरह से कंधी को हमें जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, इस पर हम लपकी सिलाई लगा लेते हैं। इस तरह से बॉडी बनकर हमारी तैयार हो गई है। अब इसके हम स्लीव को बनाएंगे, यानी बाजू को बनाएंगे। तो बाजू बनाने के लिए इस तरह से हमने चाक पट्टी के लिए कपड़ा कट किया हुआ है। उल्टी तरफ मार्किंग करेंगे। मार्किंग करने के बाद इसमें से हम एक पार्ट को उठाएंगे। उठाने के बाद यहाँ से इस तरह से रखेंगे। जो हमारा चौड़ा वाला हिस्सा है उस तरफ हम इस तरह से कपड़े को अटैच करेंगे और एक पैर का मार्जिन लेकर यहाँ तक सिलाई लगाएंगे और दूसरी तरफ हम इसको नाखूनी फोल्ड करते हैं। जब भी आप चाक पट्टी को बनाएंगे तो इस तरह से बनाएंगे जिससे आपकी चाक पट्टी जवाबी बने। जवाबी का मतलब ये होता है कि जैसे आपकी एक ही साइड की चाक पट्टी बन जाएगी तो आपकी बाजू खराब हो जाएगी। इस तरह से बनाएंगे तो आपकी जवाबी बन जाती है।
अब इसमें से हम एक चाक पट्टी आपको बनाकर दिखाते हैं किस तरह से बनाना है। तो एक्स्ट्रा इतना मार्जिन जो हमारा एक्स्ट्रा है उसको कट कर देंगे। अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से इस तरह से पलट कर रखेंगे। पलट कर रखने के बाद दोस्तों इसको अच्छी तरीके से हमें तोड़ना है। तो चाक पट्टी जो हमें रखनी है वो 1 इंच रखनी है। तो यहाँ से इस तरह से रखेंगे और इस तरह से फोल्ड करेंगे, जिससे हमारी जो है 1 इंच पट्टी हमारी तैयार रहे। और यहाँ से हम सिलाई को लगाएंगे और यहाँ तक सिलाई को लेकर आना है और इसकी तलपट चढ़ाना है। और यहाँ पर जैसे आपको फ्लैकेट चौकोर में बनाना है तो चौकोर में भी बना सकते हैं और तिकोना बनाना है तिकोना भी बना सकते हैं। तो हम यहाँ से इस तरह से चौकोर में इसको फोल्ड करेंगे और पक्का कर लेते हैं। सेम इसी तरीके से आपको दूसरी स्लीव में फ्लैकेट को बना लेना है। तो बाजू हमारी बनकर तैयार हो गई है। यहाँ पर ओवरलॉक कर लेंगे। ओवरलॉक करने के बाद फ्रेंड्स ये गड्ढा वाला हिस्सा हमारा फ्रंट का हिस्सा है और उभरा हुआ हमारा बैक का है। तो अब हम इसको बाजू को नीचे रखेंगे और जो हमारी बॉडी है उसको हम ऊपर से रखेंगे, फ्रंट के पार्ट से अटैच करेंगे। तो यहाँ से मिलाकर रखेंगे, हाफ इंच का मार्जिन लेकर इसको हम अटैच करेंगे। अटैच करने के बाद फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, इसको हम पक्का करेंगे। तो ये जो हमारा मार्जिन है ये हमारा बॉडी की तरफ आएगा, यानी ऊपर की तरफ रहेगा। और इस पर हम एक पैर का मार्जिन लेकर सिलाई को लगा लेते हैं। इस तरह से हमारी बाजू ज्वाइंट हो जाती है। सेकंड बाजू भी आपको इसी तरीके से ज्वाइंट कर लेना है। इसके बाद इसकी साइड लगाएंगे तो हम यहाँ से इस तरह से मिलाकर रखेंगे और इसकी साइड को बंद करेंगे। सिलाई लगाने के बाद इस पर हम ओवरलॉक कर लेंगे। ओवरलॉक करने के बाद इसको हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद ये जो जगह दिख रही है यहाँ पर हमारी पॉकेट अटैच होगी। तो सबसे पहले हम पॉकेट को बनाएंगे, फिर अटैच करना बताएंगे। तो इस तरह से हमने पॉकेट को कट कर लिया था। इसकी दोनों तरफ हम हाफ इंच मार्जिन छोड़कर ऊपर से और हाफ इंच का मार्जिन लेकर हम इसमें सिलाई लगाएंगे। पॉकेट अटैच करने के लिए हमने यहाँ से इतना मार्जिन छोड़ा हुआ है, इसको हम अच्छी तरीके से पलट लेते हैं और लपकी सिलाई से इस तरह से हमें इसको बना लेना है। ये आप प्रेस की मदद से भी इसको फोल्ड कर सकते हैं। तो इस तरह से पॉकेट को हमने बना लिया है। बनाने के बाद यहाँ से हम सेंटर का मार्क करेंगे। तो बीचों बीच हम सेंटर का मार्क कर लेते हैं।
अब इसको किस तरह से अटैच करते हैं चलिए उसको समझते हैं। तो हमने जो हमारी बॉडी है उसको हमने इस तरह से ले लिया है। यहाँ से हम पॉकेट को मिलाकर रखेंगे और इसकी जो साइड का मार्जिन है वो बैक की तरफ जाएगा और यहाँ से रखेंगे और टाकी लगाकर अच्छी तरीके से इसमें सिलाई को लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद आपको उसी पॉइंट से सिलाई को स्टार्ट करना है जिससे आपकी सिलाई बेकार ना लगे और इसको अच्छी तरीके से सेंटर से मिलाकर रखना है और लपकी सिलाई से इसको पक्का कर देना है। सेम इसी तरीके से आपको दूसरी पॉकेट को लगा लेना है। पॉकेट लगाने के बाद फ्रेंड्स आप क्या करेंगे, इसके हम कप को अटैच करेंगे। तो कप की हमने स्टिचिंग कर ली है और कॉलर की भी स्टिचिंग कर ली है। जैसे आपको कप की स्टिचिंग और कॉलर की स्टिचिंग करना नहीं आता है तो इस पर हमने एक प्रॉपर वीडियो बनाया है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हम यहाँ से इस तरह से फोल्ड करेंगे, बैक की साइड से हम इस कप को अटैच करेंगे। तो हम यहाँ से रखेंगे और यहाँ पर हम मार्जिन लेकर इसमें सिलाई लगाएंगे और आगे के हिस्से में हम एक प्लेट्स डालते हैं। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से एक प्लेट्स डालेंगे और सिलाई को हम लगा लेते हैं। इस तरह से हमारा जो कफ है वो कच्चा हो जाता है। अब इसको पक्का करेंगे तो अच्छी तरीके से इसको ठोके को अंदर कर देते हैं और लपकी सिलाई से हम इसको पक्का कर लेंगे। एक पैर का मार्जिन लेकर इसके कप पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो इस तरह से हमारा जो कफ है वो बनकर तैयार हो जाता है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इसके कॉलर की स्टिचिंग करेंगे। तो कॉलर की स्टिचिंग हमने कर ली है, इसको अटैच करेंगे। यहाँ से हम इस तरह से रखेंगे और एक बार इसका हाला नाप कर देखेंगे तो हाला हमारा बिल्कुल बराबर आ रहा है। तो हम यहाँ से बॉडी को सीधा रखेंगे। सीधा रखने के बाद दोस्तों जो हमारा सेंटर है, सेंटर से सेंटर को मिलाएंगे, यानी कॉलर के सेंटर को और बॉडी के सेंटर को मिलाएंगे और मार्जिन लेकर इसको हम कच्चा करेंगे। कॉलर हमारा कच्चा हो गया है, इसको हमें पक्का करना है। तो यहाँ से अच्छी तरीके से लपकी सिलाई से इसको पक्का करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारी जो kameez की है वो स्टिचिंग हो जाती है। फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा? यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.